Excelsior News में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं रितेश गुप्ता। दर्शकों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि पिछले कई दिनों से जो है बारिश जो है अपने साथ तबाही लेकर आई है। विशेष प्रकार से अगर हम Ramban की बात करें तो Ramban में ज़मीन धंस गई और ज़मीन धंसने से जो है कई घर जो है वो प्रभावित हुए। ना केवल घर प्रभावित हुए बल्कि अगर हम बिजली के टावर की बात करें, रिसीविंग स्टेशन की बात करें, सड़कों की बात करें, हर कोई जो है क्षतिग्रस्त हुआ है। इस वक्त जो है मेरे साथ प्रोफेसर अवतार सिंह जसरोटिया जी हैं, जो एक विशेषज्ञ हैं, प्रोफेसर भी हैं। आइए इन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या कारण है इस तबाही का। प्रोफेसर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है Excelsior News में।
मैं आपके माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि जो पिछले दो दिन तीन दिन से Pernote में जो सब्सिडेंस ऑफ लैंड है और लैंडस्लाइडिंग जो हो रही है, ये कोई दो या तीन दिन का इशू नहीं है। ये पिछले दो दशक से डोडा डिस्ट्रिक्ट में और उसके एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट में जो different type of natural disaster जो हो रहा है, नेचुरल क्लाइमिटी जो हो रही हैं, ये नेचुरल क्लाइमिटी जो हैं या natural disaster जो उस वजह से जो हो रहा है पिछले दो दशक से, ये अर्थक्वेक की वजह से हो रहा है 2013 में। उसके बाद क्लाउड बर्स्ट होता है, लैंडस्लाइडिंग होती है, फ्लड, हजार डिफरेंट टाइप ऑफ डिजास्टर जो इस एरिया में हो रहा है, ये बेसिकली एक एक्टिव प्रोन एरिया है। एक्टिव प्रोन एरिया जो है, आप इसको नियो टेक्टोनिक कहोगे, आप टेक्टोनिक माउंटेन बिल्डिंग कहोगे, आप इसको कहोगे कि ये सिस्टम हिमालय जो है पूरा फ्रजाइल है, उसी की वजह से हो रहा है। अर्लियर पहले दो साल पहले जो जोशीमठ में हुआ था, जहाँ ठाठरी में लैंडस्लाइडिंग हुई थी, दो तीन साल पहले संगलदान में भी सब्सिडेंस ऑफ लैंड हुआ था, लैंडस्लाइडिंग हुई थी। ये सारा जो सिस्टम है, ये सारा सिस्टम जो है ये पूरा एक्टिव टेक्टोनिक की वजह से हो रहा है। जैसे ही रिवर जो है चनाब Ramban से टर्न लेती है ईस्ट टू वेस्ट, और उसी दूसरी साइड से वेस्ट टू ईस्ट एक चिंगा नाला आता है, और दोनों का जब कन्फ्लुएंस होता है, दोनों जब मिलती हैं आपस में, तो उसमें एक फॉल्ट लाइन क्रिएट होती है। वो फॉल्ट लाइन जो है ईस्ट साइड में हमारा पंजाल थ्रस्ट आता है और वेस्ट साइड में हमारा मरी थ्रस्ट आता है। जैसे ही रिवर जो है वो साउथ को टर्न लेती है तो उस टाइम में अलॉन्ग द फॉल्ट लाइन बनती है, फिर वो वेस्ट ईस्ट को टर्न लेती है, फिर साउथ को टर्न लेती है, फिर एक फॉल्ट लाइन और बनती है। तो ये जो दोनों फॉल्ट लाइन जब बनती हैं, ये बेसिकली जियोलॉजिकली जो reverse fault बनता है। reverse fault की वजह से जो है वो लेफ्ट साइड जो है वो फुटबॉल साइड है और राइट साइड जो है हंगिंग बॉल साइड है, move upward and footwall downward. और उसी से पिछले दो दशक से कंटिन्यूसली जो है tectonic activity हो रही है। Tectonic Activity को टेक्टोनिक माउंटेन बिल्डिंग कहोगे, नियो टेक्टोनिक कहोगे, ये कंटिन्यूटी इस, में इस एरिया में जो हो रही है, जो लोगों को पीपल, जो लोग उस एरिया में इनहेबिटेड हैं उनको प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, तो ये because tectonic activity से हो रही है।
इसका बचाव क्या है, क्या कदम जो है हमें उठाने की आवश्यकता है ताकि फ्यूचर में जो है हम बचाव कर सकें, पहले से जो है प्रिकॉशनरी तौर पर कदम उठाए जा सकें?
आपका सवाल बड़ा वाजिब है। इसी सवाल का जवाब देते हुए मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि national remote sensing centre Hyderabad ने हमें प्रोजेक्ट एक सैंक्शन किया है, जो हमने land sliding inventory of post 2023 basis पे हमने इन्वेंट्री जो जनरेट करनी है, वो रिमोट सेंसिंग जीआईएस डिपार्टमेंट को national remote sensing centre Hyderabad ने इस साल का टास्क दिया है और नेक्स्ट ईयर में हमने उसी के बेसिस पे एक early warning system जनरेट करना है। इन बिटवीन ये वाक़या हो गया, इस वाक़या को भी देखते हुए इन्वेंट्री भी हम तैयार करेंगे और अगले साल हम early warning system भी जनरेट करेंगे। वो जो है वो सिस्टम के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए वो बहुत हेल्पफुल होगा कि हमें। और दूसरा सवाल आपका ये है कि एडमिनिस्ट्रेशन ने प्रिकॉशनरी मेजर लेने चाहिए, लेना पड़ेंगे, नहीं तो लोगों का वहाँ भारी नुकसान होगा। कोई भी कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग होती है, जब हिमालय फ्रजाइल है, जब tectonic activity हो रही है, तो कंस्ट्रक्शन भी इनको उसी एंगल से फ्यूचर को देखते हुए काम करना चाहिए।
सर, ये थोड़ा एरियल व्यू में जाना चाहता हूँ कि किस तरह से ये इंसिडेंट हुआ।
अगर आप एरियल व्यू से देखोगे, रिमोट सेंसिंग डाटा से देखोगे, ये बेसिकली डाटा जो है गूगल अर्थ पे का डाटा है। ये रिमोट सेंसिंग और जीआईएस डिपार्टमेंट की जो पोर्टल हमने जनरेट करा है उसमें डाटा ये ड्रेनेज का अवेलेबल है। मैं उसी के सैटेलाइट के ऊपर जो ड्रेनेज मैप लगाया हुआ है, मैं उसी के आस से आपको सारी इन्फॉर्मेशन रूबरू कराता हुआ आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन बताऊंगा कि ये जो इन्फॉर्म ये जो ये रिवर चिनाब जो है, ये जब वेस्ट से ईस्ट को टर्न ले जा रही है और जब ये टर्न साउथ को लेती है, इस साइड से चैनी नाला आता है। जब दोनों का जहाँ कंफ्लुएंस मीट होती मिलते हैं आपस में दोनों, ये चैनी नाला के साथ, चैनी नाला जो है चिनाब रिवर के साथ मिलता है जहाँ, तो ये फॉल्ट लाइन एक बनती है यहाँ। जब रिवर इस साइड को टर्न होता है तो जहाँ अगेन स्टेट पे आता है जहाँ एक फॉल्ट लाइन बनती है। तो ये फॉल्ट लाइन दोनों जो हैं ये बेसिकली, बेसिकली reverse fault है। तो ये reverse fault जो है, ये वाला ये वाला जो है ये मरी थ्रस्ट है, ये पंजाल थ्रस्ट है। पंजाल थ्रस्ट के ऊपर आपकी Ramban फॉर्मेशंस हैं, जहां, जहां आपकी सवाथूज हैं और इसके नीचे आपकी सिरवन फॉर्मेशंस हैं। जहां आपकी संगलदान साइड में मरी फॉर्मेशंस हैं, मरी फॉर्मेशन के ऊपर Ramban फॉर्मेशन है और इसके नीचे आपकी जो है वो सिरवन फॉर्मेशंस हैं। तो ये, ये बेसिकली अगर दोनों ये एक हो, because of reverse fault ये वाला पोर्शन ऊपर चला गया, ये वाला नीचे आ गया, तो ये सारा tectonic Activity से हो रहा है। और तभी इसी एरिया में 40 kilometre surround aerial view aspect से सारी एक्टिविटी हो रही है। इस साइड में आप देखोगे, टेरेन मैप एस्पेक्ट से देखोगे तो ये आपको एनालाइज करोगे तो इसमें आपको संगलदान जो है ये आपको संगलदान दिख रहा है और ये आपको Ramban में Pernote दिख रहा है। तो जहां एक्टिविटी हो रही है, जहां न्यू tectonic tectonic Activity हो रही है, इसके लांग मरी थ्रस्ट के लांग और पंजाल थ्रस्ट के लांग।
तो अगर ये रिवर्स नहीं होता तो कहीं ना कहीं जो है ये खतरा नहीं होता।
नॉर्मल होता तो तब ऐसा कोई खतरा नहीं होता। Because of normal होने से ये वाला पोर्शन ऊपर चला गया, ये वाला पोर्शन reverse fault की वजह से ये वाला नीचे आ गया। तो ये वाला पोर्शन जो ऊपर गया है ये हैंगिंग वाल है, ये फुट वाल है। तो इसी में फॉल्ट लाइन के लांग में ये reverse fault यहाँ बनता है और जहाँ जहाँ रिवर्स स्टेट आ रहा है तो वहाँ वहाँ ही आपका reverse fault है। इसमें reverse fault है फॉल्ट लाइन के साथ, इसमें reverse fault है और ये पोर्शन नीचे आ गया, वो पोर्शन ऊपर आ गया। तो ये वाला सारा पोर्शन जो है ये पंजाल थ्रस्ट का है और ये मरी थ्रस्ट का है।
तो इस, इस हिस्से के लिए कुछ कर सकते हैं हम लोग?
इस ये, ये basically tectonic activity, tectonic active, active area है। तो tectonic Activity area को कोई हमारे पास ऐसे नहीं है प्रिकॉशनरी मेजर के हम इसको रोक पाएँ, बट हमा-, हमारे पास कोई ऐसी सुविधा नहीं है कि हम जो tectonic Activity को रोक पाएँ। बट इसके संदर्भ में हम प्रिकॉशनरी मेजर जरूर ले सकते हैं कि कोई भी कंस्ट्रक्शन करे, कोई भी एक्टिविटी करे तो उसको मद्देनजर रख-, रखते हुए हम करें कि ये और ज़्यादा एक्टिव ना हो। ये एक्टिव इसलिए हुआ जब संगलदान से हम यहाँ डायगोनली इसको कट करके हम कुनकुन रेलवे की टनल बना रहे थे, ये इस एरिया में 3 किलोमीटर में प्रॉब्लम आ रही थी और यही तीन इस 3 किलोमीटर एरिया में इसमें प्रॉब्लम आ रही है। तो दोनों को मद्देनजर रखते हुए एडमिनिस्ट्रेशन कोई भी फ्यूचर में प्लानिंग करे, इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, टेक्टोनिक, एक्टिव टेक्टोनिक एरिया को मद्देनज़र रखते हुए कंस्ट्रक्शन करे, बिल्डिंग, रोड, हाउसेज, ये मेरी अपील है एडमिनिस्ट्रेशन।
संगलदान की बात करें या फिर Pernote की बात करें तो एरियल जिस तरह से डिस्टेंस की बात करें तो वो तेरह किलोमीटर के आसपास, अगर रोड के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो चालीस से पैंतालीस के बीच में है। तो इतने कम डिस्टेंस में इस तरह से ये वाक़या हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं चिंता का विषय है।
एरियल डिस्टेंस जो है वो थर्टीन टू फोर्टीन किलोमीटर है और ऑन रोड forty two forty five kilometre distance है। ये दोनों सिस्टम, दोनों साइड जो है, दोनों अलॉन्ग द थ्रस्ट हैं। मेन ये बेसिकली थ्रस्ट जो है, मरी थ्रस्ट हो गया, पंजाल थ्रस्ट हो गया, ये ऑफ शूट्स इसी के हैं मेन बाउंड्री थ्रस्ट के। तो ये एक्टिविटी मेन बाउंड्री थ्रस्ट के लेसर हिमालय में जो एक्टिविटी हो रही है, इ-, इस, इसको मद्देनज़र रखते हुए संगलदान में भी प्रिकॉशनरी मेजर गवर्नमेंट ने लिए थे दो साल पहले, ठाठरी में भी ले रहे हैं और Pernote एरिया में भी वही प्रिकॉशनरी मेजर लेने चाहिए, सो दैट मिनिमम, मिनिमम कैजुअलिटीज हो, मिनिमम लोगों को नुकसान हो, हो उसी को देखते, उसी के संदर्भ में इन्होंने सारा सिस्टम को जनरेट करना चाहिए।
इन फ्यूचर जिस तरह से ये डिस्टेंस जो है बढ़ रहा है, अगर हम संगलदान से बात कर रहे हैं Pernote तक, उसके बाद जिस तरह से ये थ्रेट है, आगे भी जो है इस तरह की चुनौतियां आएंगी और सराउंडिंग एरियाज़ की बात करें, एडजॉइनिंग गाँवों की बात करें, विलेजेस की बात करें, उन पर भी तो इस तरह की थ्रेट रहेंगी।
संगलदान जो था, संगलदान जो है ये तो बेसिकली मरी फॉर्मेशन में है, तो मरी पुअर रॉक फॉर्मेशन हैं, ग्रीन टू ग्रे सैंडस्टोन है, intercalated with mudstone and clay है। उसी में जो डायगनली जो जब उसको रेलवे ट्रैक बना रहे थे, कुनकुन रेलवे बना रहे थे, तो last year, ultimately last year वो सक्सेसफुल हुए आफ्टर टेन ईयर, बार बार गिरता था। वही तीन किलोमीटर स्ट्रेच संगलदान में था, वही तीन किलोमीटर स्ट्रेच Pernote में है, और उसी तीन किलोमीटर स्ट्रेच पे दोनों जगह से, बिकॉज दोनों एक्टिव टेक्टोनिक एरिया है और दोनों को इस एरिया में बेसिकली forty to forty five kilometre road और एरियल थर्टी टू फोर्टी किलोमीटर। मैं आपके माध्यम से एडमिनिस्ट्रेशन को ये रिक्वेस्ट करता हूं कि फ्यूचर में कोई भी इस एरिया में जो कंस्ट्रक्शन हो वो प्रिकॉशनरी मेजर लेके लोगों को कंस्ट्रक्शन एनओसी देके कंस्ट्रक्शन को अलो करना चाहिए।
किस तरह के जो है प्रिकॉशनरी कदम उठाने चाहिए?
ये आपको इसके बारे में प्रिकॉशनरी मेजर को इंजीनियरिंग एस्पेक्ट से, इंजीनियरिंग के एस्पेक्ट से लोग इंजीनियरिंग लोग बता पाएंगे जो कि कैसे कैसे हमें उसको बेसिकली हमें एक एस्पेक्ट तो engineering aspect construction of house होना चाहिए। दूसरे अगर जियोलॉजी कहो तो हमें इस एरिया का जैसे हमें प्रोजेक्ट कर रहे हैं लैंडस्लाइडिंग हज़ार्ड जोनेशन मैप बनाना चाहिए, सेस्मिक हज़ार्ड जोनेशन मैप बनाना चाहिए, तो वो उसी संदर्भ उसी एस्पेक्ट पे गवर्नमेंट लगी हुई है और हम काम कर रहे हैं। नेक्स्ट ईयर तक हम आपको इस एरिया का पूरा लैंडस्लाइडिंग हज़ार्ड जोनेशन J&K यूटी और Ladakh यूटी का हम तैयार करके आप गवर्नमेंट को हैंडओवर कर देंगे। जैसे हम एनआरसी को करेंगे, हैदराबाद को नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर को, वो स्टेट गवर्नमेंट को देंगे या स्टेट गवर्नमेंट हमसे भी ले सकती है।
आखिर में अपील क्या करना चाहते हैं जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं?
स्थानीय लोग से अपील मैं यही करना चाहता हूँ कि हमें मतलब इमीडिएटली प्रिकॉशन मेजर ही हल है इसका। हमें ऐसा हवा नहीं क्रिएट करना चाहिए जिससे लोग जो है हड़बड़ा जाएं और लोग वहाँ से भाग जाएं। ये natural disaster है, natural disaster कहीं भी हो सकता है। एडमिनिस्ट्रेशन को प्रिकॉशन मेजर लेने चाहिए, एडमिनिस्ट्रेशन को हेल्प लोगों की करनी चाहिए। लोगों को भी इमीडिएटली ऐसा सिस्टम ना जनरेट करे, पैनिक ना हो जिससे बाकी वाले एरिया को भी इफेक्ट पड़े। ये कहीं ठीक है, ये सिस्टम डे टाइम हुआ, अगर नाइट टाइम होता तो शायद कैजुअल्टी ज़्यादा होती। हमें भगवान का बहुत, हम भगवान का बहुत शुक्रगुजार हैं कि ये डे टाइम में हुआ, नाइट टाइम में होता तो सिस्टम ज़्यादा कोलैप्स होता, लोगों की ज़्यादा कैजुअल्टी होती। कल ही सुना है मैंने कि लैंप एक लैंडस्लाइडिंग की वजह से थर्टीन ईयर ओल्ड जो है वो पत्थर से हिट हुआ और रिवर चनाब में गिर गया। तो ऐसी अनटूवर्ड इंसिडेंट कभी भी हो सकता है, natural disaster कहीं भी हो सकता है, नेचुरल क्लाइमिटी उसकी वजह से होती है, उसको प्रिकॉशन मेजर के लेना चाहिए गवर्नमेंट को। बट लोगों को ये खत, मेरी रिक्वेस्ट है कि पैनिक ना क्रिएट करें, गवर्नमेंट भी उनको समझाए, गवर्नमेंट उनको रिहेबिलिटेट करे, लोग गवर्नमेंट उनको रहने का सुविधा प्रोवाइड करे, खाने पीने रहने की सबकी। ये मेरी गवर्नमेंट से गुजारिश है और लोगों से गुजारिश है कि जो natural disaster calamities हो रही हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए पैनिक मत क्रिएट करें और अपने आप को आराम से जहां गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन उनको सेटल करती है, और गवर्नमेंट को भी मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि उनको हर सुविधा प्रोवाइड करे सो that लोग जो है अपने तरीके से आराम से रह सकें।
बहुत बहुत शुक्रिया जसरोटिया साहब, आपने हमें समय दिया। जिस तरह से हम natural disaster की बात करें तो natural disaster जो है कभी भी हो सकती है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन का ये दायित्व बनता है कि कहीं ना कहीं जो है प्रिकॉशनरी कदम जो है वो उठाएं और जिस तरह से आज इतनी टेक्निक है, इतनी टेक्नोलॉजी है, उसका इस्तेमाल किया जाए। और साथ ही साथ में आम लोगों की बात करें तो आम लोगों की ओर से भी उनका ध्यान भी हम इस ओर केंद्रित करना चाहेंगे कि जब वो डेवलपमेंट करें, अपने घर की करें या अपने सराउंडिंग एरिया की करें, तो कहीं ना कहीं जो है प्रिकॉशनरी कदम जो हैं, मेजर्स जो हैं, वो भी उसका ध्यान रखें। फिलहाल नितिन कनोत्रा और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाजत और आप देखते रहें Excelsior News.